जय श्री कृष्ण दोस्तों, राधे राधे। मेरे laddu babu चैनल में आपका स्वागत है। देखिए मेरे laddu babu कितने प्यारे लग रहे हैं ड्रेस पहन के। मैंने इस ड्रेस की matching cap बनाई है, ये रही। आइए मैं आपको ये cap बनानी बताती हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। देखिए मेरे बाबू कितने प्यारे लग रहे हैं। मैंने उनकी ये ड्रेस बनाई थी, आज उनकी ये cap बनाऊंगी। आप इसे सीखें और अपने laddu babu के लिए ड्रेस और cap दोनों matching बनाएं। ये मेरे एक नंबर के laddu gopal हैं। ये जीरो और एक दोनों के, दोनों को आ जाएगी ड्रेस भी और cap भी। चलिए आइए हम ड्रेस ब-, हम cap बनानी शुरू करते हैं। धागा को उधर ले जाके और इसे हम ऐसे सर्कल बना लेंगे, ठीक है। ये ऐसे ऐसे ये ऐसे करके इसे ऐसे निकाल लेंगे यहाँ से और फिर हम इसे थोड़ा खींच देंगे और इसे यहाँ से खींच देंगे, ठीक है। अब हमें इसमें छः स्लिप स्टिच करने हैं। स्लिप स्टिच हम ऐसे करते हैं, देखिए, देखो पहले तो हम, पहले हम एक की चैन लेंगे, ऐसे ही ऐसे करके चैन बनाएंगे, फिर हम इसके अंदर ऐसे डालेंगे, फिर ऐसे ही ये निकाल के और हम इसे ऐसे कर देंगे, तो इसे स्लिप स्टिच कहते हैं। फिर ऐसे करेंगे, फिर ऐसे निकालेंगे, फिर ऐसे करेंगे, तो हमारे पास कितनी हो गई, दो, दो स्लिप स्टिच और तीन, चार, पाँच, छः। ये हमारे पास छः स्लिप स्टिच हो गई हैं। अब हम इस धागे को पकड़कर खींच देंगे तो ये हमारे पास एक सर्कल बन जाएगा। अगर आपको ऐसा नहीं बनाना तो आप चार चैन लेकर और उस चैन को जॉइंट करके भी सर्कल बना सकती हैं। फिर उसके अब इसे हमने जॉइंट कर दिया, फिर हम एक चैन लेंगे और जहाँ हमने ये चैन ली है, जहाँ हमने ये चैन ली है इसी में ही हमें एक और स्लिप स्टिच करना है, ठीक है। जहाँ ये, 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 ये जो हमने यहाँ चैन ली है तो इसमें हमें स्लिप स्टिच करना है। तो हमारे पास दो हो गए। अब हमें अगली चैन में दो स्लिप स्टिच करने हैं। तो हमें हर चैन में दो दो स्लिप स्टिच करनी है। तो ये जो हमारे पास शुरू में छः थे तो हमारे पास बारह हो जाएंगे। तो हम ऐसी करके ये रो अपनी कंप्लीट करनी है, सेकंड रो। ये हमारे पास बारह हो गए हैं, हमने यहाँ से स्लिप स्टिच से जोड़ दिया। फिर हमें एक की चैन लेनी है। फिर हमें अब ये पहले, पहले रो में सिक्स थे, दूसरे रो में ट्वेल्व थे, बारह, और अब हमें ने सोलह करना है। तो हम जहाँ हमने एक की चैन लिया उसी में एक और कर देंगे स्लिप स्टिच। फिर एक चैन में एक करेंगे, फिर जो दूसरी चैन है उसमें एक करेंगे, और जो ये तीसरी चैन है, तीसरी चैन में हमें दो करने हैं। हमने शुरू में दो किए थे, फिर दो चैन में हमने एक एक किया था, फिर अब तीसरी चैन में हमें दो करने हैं, फिर हम दो चैन में एक एक करेंगे। इसी तरह से हमने ये लाइन अपनी ये रो, तीसरी रो कंप्लीट करनी है। तो हमने फिर ये राउंड स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देना है। फिर हमें जो है एक रो, दो रो, तीन और हमें चौथी जो रो है उसमें भी हमें सिक्सटीन ही करनी है। जो हमारी चौथी रो है उसके ऊपर एक, हर एक चैन के स्लिप स्टिच होगा। हर एक चैन पे एक ही स्लिप स्टिच होगा, ना उसमें बढ़ेंगे ना उसमें घटेंगे। तो आपको इस रो में, फोर्थ रो में भी हर एक स्लिप स्टिच के ऊपर एक स्लिप स्टिच करना है। तो हमारे पास सिक्सटीन है तो सिक्सटीन ही रहेंगे। तो हमें ऐसी ये रो कंप्लीट करनी है। तो हमें अब हमने फोर्थ रो कर ली, हमें फिफ्थ रो भी और सिक्स्थ रो भी हमें सिक्सटीन सिक्सटीन की करनी है। तो आप ये दो रो कंप्लीट कर लें, फिफ्थ और सिक्स, इन्हें भी ऐसी कर लें जैसे मैं कर रही हूँ। अब स्लिप स्टिच से ही सिक्सटीन के ऊपर सिक्सटीन होंगी, तो आप ये दो रो कंप्लीट कर लें। तो हमने फिफ्थ और सिक्स्थ रो अपनी पूरी कर ली है कंप्लीट। देखिए ये रहा, ये हमने कंप्लीट कर ली है। तो हमारी ये सिक्स्थ रो कंप्लीट हो गई है। अब हमें क्या करना है लास्ट में, हमें एक और दो, दो की चैन लेनी है और इसी में ही जहाँ से हमने ये चैन ली है, जहाँ से ये चैन ली है, इसी में ही हमें एक और डबल क्रोशिया करना है। अब क्या हमें धागा चढ़ाना है क्रोशिया पर, ऐसे करके ये और ये। हमारे पास दो डबल क्रोशिया हो गए। तो हमें ड्रेस की तरह ऐसी करना है, हमें ये यहाँ कंप्लीट नहीं करना है, हमें अब अपनी ग्रीन वूल लगानी है। ठीक है, इसे ग्रीन वूल से कंप्लीट करना है। तो ये हो गया। अब अगले चैन में हमें, अगली चैन में हमें दो डबल क्रोशिया करने हैं। और ये याद रखना ड्रेस की तरह धागे दोनों साथ लेकर चल रहे हैं, ग्रीन भी और ऑरेंज भी। ठीक है, देखो अब यहाँ हमने दो ग्रीन करने हैं, ये ये हमें यहाँ कंप्लीट नहीं करना है, ये हमें ऑरेंज वाले से कंप्लीट करना है। ठीक है, देखो ये ऐसे, ये हमें ऑरेंज वाले से कंप्लीट करना है। अब हमें अगले चैन में जाना है, इसमें हमें दो डबल क्रोशिया करने हैं, एक और दो। तो हमें इससे कंप्लीट नहीं करना, ऑरेंज से ग्रीन से करना है। तो जैसे ड्रेस बनाई थी ना हमने, उसी तरह से कैप, कैप की फ्रिल बनानी है हमें। ठीक है, तो ये राउंड हमें इस तरह से ही कंप्लीट करना है जैसे हमने ड्रेस कंप्लीट की थी।
देखिए ये रो हमने कंप्लीट कर ली है। अब हमें यहाँ इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देना है, ठीक है। ये रहा, ये हमारी cap कंप्लीट है। ये रही, देखो हमारी कितनी सुंदर सी cap बनकर तैयार है। ये रही।